मैं कल का ब्लॉग अपलूड कर रहा था तो इसलिए है मटर और यह लालाल बुंज क्यों है क्योंकि इन मैंने यहां पूरा गेहरे बाड़ी कर चुका हूं क्योंकि स्कूल के बच्चू की छुटी पड़ रही है आप तो बना नहीं पाया वीडियो क्योंकि दोस्तों मेरे फॉन में था नहीं चाहिए कि अ कि अ कि अ कि अ अ कि अब दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सब का फिर समेर एक न्यूव ब्लॉग के साथ में और कैसे हो आप सब लोग उमीद करता हूं आपसे लोग मस्त हों दोस्तों और मैं भी मस्तों और मस्त रहिए खुश रहिए और वीडियो देखते रहिए याए पर दोस्तों वीडियो के सुर्वात थोड़ा लेट्स हो रही है क्योंकि मैं अपने नहीं देखा तो जाके देखिए जरूर तो चल्ओं लोग आगे का बेलेगा आप स्वारा मौसम देख लिए अई हाई मस्त मौसम है कड़क दूप आजकल धूपी दूप है देख सकते हो और अब थोड़ी देर बाद जाएंगे नीचे खेत खेत में लगाएंगे यार मटर और देख सकते हो यह है मटर और यह लाल-लाल बुंज क्यों ह इतना थी तो इसलिए एसे दिख रहे है आप दकनी देख सकते हो तो थोड़ी देवाड़ा पापा जी और मैं जाओंगा और यह देख सकते हो धाल तो इससे लगाएंगेा आइमिंग बोईंग गया नीचे तो देखते हैं कितने होते हैं कितने नहीं हो पाते हैं तो चलो तो थोड़ी वार इसको लेके नीचे खेत में चलते हैं और वीडियो बने रहे वीडियो को पूरा देखिए घज jeśli आए हाए अचे में खिलेrone हैं के पाल मेंग सबसे हैं कितने हैं कितने उत्यता हैं कितने कितने हैं कितने संहां हैं कितने और वीडियो को जएका दे में में पूरा गहरे बाड़ी कर चुका हूँ वहां से लेकर यहां से पूरा गहरे में आ चुका है और इसके नदर जूबिया वह तूट फूड़ा गनी तूटे के नहीं पेट लब यह जैसे प्राणी यह सारे पेड़ को तूड़ देते हैं कि पूजे से प्राणी और चलो तो मटर भी बोदी है और चलते हैं अब घर की और थड़ा माल्टा खा यहां को मिलता हूँ तो पहले नहाना दोना कर लेते हैं और उसके बाद फिर से मिलते हैं चलो जब नहाने चलते हैं और यह मेरा ट्राइप आजकल इस ही कहा यूजजुजज़ा हो रहा है टाइम लाइप नानी में देख सकते हो दोस्तो मैं नहा चुका हूं देख सकते हो और अब इसके बाद चलते है यार उपर मंदीर पर कौन से मंदीर आपको बताता हूं छेटरपाल जी के मंदीर है आपको पता ही होगा तो वहां चलते हैं क्योंकि हुआ है आज एक पूजा है मतलब उपर मध्या गाहों एक परिवा और दोस्तों आज भी महां जा रहा हूं है मतलब 11 तारीकों तुलोण मतलब पूरा मिक्स करके खाना बनाए जाता है मतलब सबके घर से थोड़ा-थोड़ा करके हर चीज आती है दाल चावल आटा मतलब मसाली जो जो मतलब देना चाते हैं दूद बहुत सारी चीज़े आती है और मिक्स करके मतलब खाना बनता है और गाव में हर एक आदमी आता है वहां और कल मुझे लग रहा है कि वहां एक मीटिंग भी है तो देखते हैं कल फिर से वहीं चलेंगे खेतरपाल जी के मंदिर में तो चलो तो फियाला भी चल लेते हैं खाना खाने के लिए वैसे तो स्कूल के बच्चों की चुटी पड़ रिखी है आप तो वैसे खुलने ही वाला है स्कूल आज वैसे भी दस तारिक हो गई या पंदर तारिक तक खुली जाएंगे सारे स्कूल तो चलो फियाल इस वाले रास्ते से चलते हैं जो इसे आगे वाले आपने देखे क्योंकि इसके बाद में बना नहीं पाया वीडियो क्योंकि दोस्तों मेरे फॉन में था नहीं चार्ज लाइट तो आनी रही थी यार इसलिए फॉन तो चार्ड था नहीं तो वसे भी कल मैं फिर जाओंगा मंदिर में क्योंकि कल है तो लोग आपको मैं बताओंगा कल क्या क्या होता है यार और अभी तो फियाल मैं स्याम के टाइम गूमने के लिए आया हूं सडक पे और उससे आगे यार वीडियो नहीं बना पाई है मैंने थोड़ो एक दो रील्स एक नय ब्लॉग बनाएंगे मंदिर वाला तो उमीद है आप सबको यह ब्लॉग भी पसंद आए होगा ब्लॉग पसंद आए लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब जरूर करना तो मिलते हैं कल न्यूव व्लॉग के साथ में चला तक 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 कर दो